नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपकी HINDI GRAMMAR की पुस्तक से पाठ आठ को पढ़ेंगे। पाठ आठ का नाम है visheshan। देखिए अब, बड़ा ही सुहावना मौसम है। इस बगीचे में रंग बिरंगे फूल खिले हैं। आपको दिखाई दे रहा होगा जो साथ में एक फोटो है, इसमें बहुत सारे फूल खिले हुए हैं, बहुत सारे पेड़ हैं, दो तीन बच्चे खेल भी रहे हैं। <clears throat> बड़े बड़े पेड़ कतार में लगे हैं। यहाँ एक फव्वारा भी है। कुछ बच्चे खेल रहे हैं, दो आदमी बातें कर रहे हैं। तो ऊपर दिए गए वाक्य <clears throat> वाक्यों में आए रंगीन शब्दों पर ध्यान दीजिए। ये सभी शब्द अपने अपने संज्ञा शब्दों की विशेषता बता रहे हैं। इन शब्दों को visheshan कहते हैं। जैसे मौसम की विशेषता कौन सा शब्द बता रहा है? सुहावना। ठीक है, जैसे यहाँ पर भी नीचे बताया गया है, मौसम की विशेषता सुहावना बता रहा है। बगीचे की इस फूल की रंग बिरंगे, पेड़ की बड़े बड़े, फव्वारा का एक, बच्चे कुछ, आदमी दो। ठीक है, तो हमारे सामने visheshan की क्या परिभाषा आती है अब, कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की गुण, संख्या, मात्रा आदि संबंधी विशेषता बताते हैं वे visheshan कहलाते हैं। कुछ अन्य visheshan शब्द जैसे नमकीन, खुशबूदार, रसीला, ऊंचा, सुंदर, आसमानी, कोमल आदि। visheshan शब्द पहचानने के लिए संज्ञा पर कैसा या कितना प्रश्नवाचक शब्दों से प्रश्न किया जाता है। जैसे काली गायें, कैसी गायें, तो यहाँ पर कैसी गायें से यहाँ पर प्रश्न किया गया है कि काली गायें। ठीक है, कितने लोग मतलब कुछ लोग, कैसा खाना अर्थात स्वादिष्ट खाना, कितने सेब, एक किलो सेब। तो visheshan शब्दों द्वारा जिन संज्ञा शब्दों की विशेषता बताई जाती है वे विशेष्य कहलाते हैं। ठीक है, अर्थात यहाँ पर काली के द्वारा किसकी विशेषता बताई जा रही है? गाय की, कि वो काले रंग की है। तो यहाँ पर गाय क्या है? विशेष्य है। और visheshan क्या है? काली, क्योंकि काली से गाय की विशेषता बताई जा रही है कि वो काले रंग की है। <clears throat> जैसे खट्टा नींबू, तो यहाँ पर नींबू क्या है? विशेष्य है, और खट्टा उसका visheshan है, क्योंकि visheshan नींबू की क्या विशेषता है? खट्टापन। ठीक है, ऐसे ही विशाल वृक्ष, तो वृक्ष की क्या विशेषता है? विशाल, इसलिए विशाल क्या है? visheshan है और वृक्ष विशेष्य है।
तो अब आपके सामने विशेषण के भेद हैं। विशेषण के पाँच भेद होते हैं। गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण और नामिक विशेषण। पहला क्या है? गुणवाचक विशेषण। ऐसे विशेषण शब्द जो अपने विशेष्य संज्ञा या सर्वनाम के गुण, रूप, रंग, आकार, प्रकार, दशा, स्वाद, गंध, गुण, दोष आदि का बोध कराते हैं, वे क्या कहलाते हैं? गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे अनन्या बहुत अच्छी लड़की है, तो यहाँ लड़की की, लड़की का विशेषण शब्द क्या है? अच्छी। अभिनव शरारती लड़का है, तो लड़के का विशेषण क्या है? शरारती। गुण दोष, कैसे गुण दोष से पता चलेगा कि गुण दोष कैसे होते हैं? जैसे ईमानदार लोगों से सब प्यार करते हैं और बेईमान लोगों से नफरत करते हैं, तो यहाँ पर ईमानदार और बेईमान क्या है? गुण हैं। किसके? लोगों के। आकार प्रकार, मुझे एक छोटी कुर्सी और एक गोल मेज चाहिए, तो यहाँ पर कुर्सी की विशेषता क्या है? छोटी, और मेज की विशेषता क्या है? गोल। तो मेज का विशेषण क्या है? गोल, और कुर्सी का छोटी। दशा अवस्था, जैसे बूढ़ा आदमी चल नहीं सकता, तो यहाँ आदमी की विशेषता क्या है? बूढ़ा। स्वाद गंध, मुझे मीठे आम पसंद हैं, सुगंधित फूल लेकर आओ, तो यहाँ पर आम की विशेषता क्या है? मीठापन, और फूल का सुगंधित होना। स्थान देश का, भारतीय लोग बहुत परिश्रमी होते हैं, तो यहाँ पर परिश्रमी लोगों की विशेषता क्या है? भारतीय लोग। ठीक है, तो आपने ये गुणवाचक विशेषण पढ़ा, अर्थात गुण के माध्यम से किस प्रकार हम संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता को जान सकते हैं। आगे क्या है? संख्यावाचक विशेषण। संख्या जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि जो विशेषण संज्ञा शब्दों की संख्या के बारे में बताते हैं वे संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे तीन बच्चे बातें कर रहे हैं, कुछ लोग खड़े हैं, तो यहाँ संख्या के माध्यम से बच्चों की विशेषता बताई जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पर संख्यावाचक विशेषण है। आगे क्या है? परिमाणवाचक विशेषण। जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की माप तोल संबंधी विशेषता का या मात्रा का बोध कराते हैं वे परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे पिताजी एक किलो सेब लाए, तो यहाँ सेब की क्या विशेषता है कि एक किलो, ये क्या है? परिमाण है, उसका माप है कि वो कितनी मात्रा में है, तो वो एक किलो की मात्रा में है।
कटोरी में थोड़ी चीनी रखी है तो यहाँ चीनी की मात्रा क्या है? थोड़ी मतलब बहुत कम चीनी रखी है। तो ये क्या है? परि, परिमाणवाचक visheshan. ठीक है, अब है सार्वनामिक visheshan. जो सर्वनाम शब्द visheshan शब्द के स्थान पर प्रयुक्त होकर किसी संज्ञा की विशेषता बताने का कार्य करते हैं, तब वे सर्वनाम नहीं रह जाते, बल्कि visheshan का कार्य करने के कारण visheshan बन जाते हैं। ऐसे विशेषणों को सार्वनामिक visheshan कहा जाता है। जैसे यह इमारत बहुत पुरानी है, तो इमारत से पता चल रहा है कि यह बहुत पुरानी है। वह लड़का मेरा भाई है, तो ये क्या है? सार्वनामिक visheshan. पांचवा है नामिक visheshan. जिस तरह सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्दों की विशेषता बताने के कारण visheshan बन जाते हैं, उसी तरह वाक्यों में कुछ संज्ञा शब्द भी अन्य संज्ञा शब्दों की विशेषता बताने का कार्य करते हैं। आप जानते ही हैं कि संज्ञा को नाम भी कहा जाता है, अतः ऐसे विशेषणों को नामिक visheshan कहा जाता है। जैसे सोने के कंगन, सोने के, तो यहाँ कंगन की विशेषता क्या है? सोने के कंगन, तो सोने के पद से कंगन की विशेषता बताई जा रही है। अतः सोने के पद नामिक visheshan है कि उनका नाम रखा गया है संज्ञा के माध्यम से। अन्य जैसे चांदी का गिलास, सिल्क की साड़ी, लकड़ी की नाव, पिताजी का कमरा, तो ये क्या है? नामिक visheshan. तो सर्वनाम तथा सार्वनामिक visheshan में यही अंतर है कि यदि सर्वनाम किसी संज्ञा शब्द के स्थान पर आते हैं तब वे सर्वनाम कहलाते हैं, पर यदि सर्वनाम अपना कार्य छोड़कर संज्ञा की विशेषता बताने लगते हैं तब वे सार्वनामिक visheshan कहलाते हैं। ठीक है, तो अब आपके सामने कुछ संज्ञा से visheshan शब्द हैं, जैसे अर्थ से क्या बनेगा? आर्थिक, ईर्ष्या से ईर्ष्यालु, उपासना से उपासक, कर्म से कर्मठ, जीव से जैविक। ठीक है, तो ये आपके सामने संज्ञा से जो visheshan शब्द बनते हैं वे हैं। आगे हैं सर्वनाम से जो visheshan शब्द बनते हैं, जैसे तुम से तुमसा, मैं से मुझसा, यह से ऐसा, कौन से कैसा। ठीक है, क्रिया से visheshan शब्द बनते हैं, जैसे मिलाना से मिलावटी, बनाना से बनावटी, भागना से भगोड़ा, भूलना से भुलक्कड़। और अव्यय से visheshan शब्द ऊपर से ऊपरी, आगे से अगला, बाहर से बाहरी, पीछे से पिछला। तो ये पाठ आपका सर्वनाम यहीं पर समाप्त होता है। हमने इस पाठ में सर्वनाम किसे, visheshan किसे कहते हैं और visheshan के भेदों के बारे में जाना।